C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय नौ, Aankadon ka Prabandhan, पृष्ठ दो सौ पंद्रह, प्रश्नावली नौ दशमलव तीन एक। नीचे दिया हुआ Dand Aalekh वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे से दो हज़ार दो में सरकार द्वारा खरीदे गए गेहूं की मात्रा दर्शाता है। एक इकाई लंबाई बराबर पाँच हजार टन। इस Dand Aalekh को पढ़िए और अपने प्रेक्षणों को लिखिए। ए. किस वर्ष में गेहूं का अधिकतम उत्पादन हुआ? बी. किस वर्ष में गेहूं का न्यूनतम उत्पादन हुआ? दो। इस Dand Aalekh को देखिए जो एक रेडीमेड कपड़ों की दुकान में सोमवार से शनिवार तक हुई कमीजों की बिक्री को दर्शाता है। एक इकाई लंबाई बराबर पाँच कमीजें। यहाँ दिन और बेची गई कमीजों की संख्या दर्शाई गई है। पृष्ठ दो सौ सोलह। अब निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ए. उपरोक्त Dand Aalekh में क्या सूचना दर्शाई गई है? बी. कमीजों की संख्या को निरूपित करने के लिए क्षैतिज रेखा पर क्या पैमाना लिया गया है? सी. किस दिन अधिकतम कमीजें बेची गईं और कितनी संख्या में कमीजें बेची गईं लिखें। डी. किस दिन न्यूनतम संख्या में कमीजें बेची गईं? ई. बृहस्पतिवार को कितनी कमीजें बेची गईं? तीन। इस Dand Aalekh को देखिए जो अजीज द्वारा अर्धवार्षिक परीक्षा में विभिन्न विषयों में प्राप्त किए गए अंकों को प्रदर्शित करता है। यहाँ विषय और अंक प्रदर्शित किए गए हैं। एक इकाई लंबाई बराबर है दस अंक। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ए. ये Dand Aalekh क्या सूचना प्रदर्शित करता है? बी. किस विषय में अजीज ने अधिकतम अंक प्राप्त किए? सी. किस विषय में उसने न्यूनतम अंक प्राप्त किए? डी. विषयों के नाम लिखिए और उनमें से प्रत्येक में प्राप्त किए गए अंक भी लिखिए। नौ दशमलव सात दशमलव दो Dand Aalekh को खींचना। उस उदाहरण को याद कीजिए जिसमें रोनाल्ड ने अपने सहपाठियों द्वारा पसंद किए जाने वाले फलों के लिए सारणी बनाई थी। फल का नाम, विद्यार्थियों की संख्या, केला आठ, संतरा तीन, सेब पाँच, अमरूद चार।
पहले एक क्षैतिज और एक ऊर्ध्वाधर रेखा खींचिए। क्षैतिज रेखा पर फलों को निरूपित करने वाले Dand खींचिए और ऊर्ध्वाधर रेखा पर संख्यांक लिखिए जो विद्यार्थियों की संख्या निरूपित करते हैं। आइए एक आसान सा पैमाना चुनें। इसका अर्थ है कि हम यह चुनेंगे कि एक इकाई लंबाई द्वारा कितने विद्यार्थी निरूपित होंगे। यहाँ हम एक इकाई लंबाई बराबर एक विद्यार्थी लेते हैं। पृष्ठ 217 है। हमें नीचे दर्शाया गया Dand Aalekh प्राप्त होता है। यहाँ फल और विद्यार्थियों की संख्या दिखाई गई है। एक इकाई लंबाई बराबर है एक विद्यार्थी। उदाहरण 10। निम्नलिखित सारणी इमरान के परिवार की विभिन्न मदों में होने वाले मासिक व्यय को निरूपित करती है। मद व्यय रुपयों में। मकान किराया तीन हज़ार, भोजन तीन हज़ार चार सौ, शिक्षा आठ सौ, बिजली चार सौ, परिवहन छह सौ, विविध बारह सौ। इन आंकड़ों को एक Dand Aalekh के रूप में निरूपित करने के चरण निम्न हैं। ए, परस्पर दो लंब रेखाएँ खींचिए, एक ऊर्ध्वाधर और एक क्षैतिज। बी, क्षैतिज रेखा के अनुदिश मद अंकित कीजिए और ऊर्ध्वाधर रेखा के अनुदिश संगत व्यय रुपयों में अंकित कीजिए। सी, समान दूरी पर समान चौड़ाई के Dand बनाइए। डी, ऊर्ध्वाधर रेखा के अनुदिश एक सुविधाजनक पैमाना लीजिए। मान लीजिए एक इकाई लंबाई बराबर दो सौ रुपये है और इसके अनुसार संगत मान अंकित कीजिए। विभिन्न मदों के लिए दंडों की लंबाई परिकल्पित कीजिए, जैसा कि नीचे दर्शाया गया है। मकान किराया तीन हज़ार भाग दो सौ बराबर पंद्रह इकाई। भोजन तीन हज़ार चार सौ भाग दो सौ बराबर सत्रह इकाई। शिक्षा आठ सौ भाग दो सौ बराबर चार इकाई। बिजली चार सौ भाग दो सौ बराबर दो इकाई। परिवहन छह सौ भाग दो सौ बराबर तीन इकाई। विविध एक हज़ार दो सौ भाग दो सौ बराबर छह इकाई। पृष्ठ दो सौ अठारह है। यहाँ मद और व्यय रुपयों में दिखाए गए हैं। एक इकाई लंबाई बराबर है दो सौ रुपये।
इन्हीं आंकड़ों को मद और व्यय की स्थितियों को अक्षों पर परस्पर बदलकर निम्न प्रकार भी दर्शाया जा सकता है। यहाँ मद और व्यय रुपयों में दर्शाए गए हैं। एक इकाई लंबाई बराबर है दो सौ रुपये। इन्हें कीजिए। एक, अपने मित्रों के साथ पाँच और ऐसी स्थितियों के बारे में सोचिए जहाँ हम आंकड़े प्राप्त कर सकते हैं। संख्याओं का प्रयोग करके सारणियाँ बनाइए और उन्हें Dand आलेखों द्वारा प्रदर्शित कीजिए। पृष्ठ 219 प्रश्नावली 9.4 एक एक स्कूल के 120 विद्यार्थियों का इस आशय से सर्वेक्षण किया गया कि वे अपने खाली समय में किस क्रियाकलाप को पसंद करते हैं। निम्न आंकड़े प्राप्त हुए। पसंद का क्रियाकलाप, विद्यार्थियों की संख्या। खेलना 45, कहानी की पुस्तक पढ़ना 30, टीवी देखना 20, संगीत सुनना 10, पेंटिंग 15। एक इकाई लंबाई बराबर पाँच विद्यार्थी का पैमाना लेकर एक Dand Aalekh बनाइए। खेलने के अतिरिक्त कौन सा क्रियाकलाप अधिकांश विद्यार्थियों द्वारा पसंद किया जाता है? दो, छह क्रमागत दिनों में किसी दुकानदार द्वारा बेची गई गणित की पुस्तकों की संख्या नीचे दी गई है। दिन, बेची गई पुस्तकों की संख्या। रविवार पैंसठ, सोमवार चालीस, मंगलवार तीस, बुधवार पचास, बृहस्पतिवार बीस, शुक्रवार सत्तर, पेंटिंग पंद्रह। अपनी पसंद का पैमाना चुनते हुए उपरोक्त सूचना के लिए एक Dand Aalekh खींचिए। तीन, वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2002 के बीच एक फैक्ट्री द्वारा निर्मित साइकिलों की संख्या निम्नलिखित सारणी द्वारा दर्शाई गई है। वर्ष, निर्मित साइकिलों की संख्या उन्नीस सौ अट्ठानवे आठ सौ, उन्नीस सौ निन्यानवे छह सौ, दो हज़ार नौ सौ, दो हज़ार एक ग्यारह सौ, दो हज़ार दो बारह सौ। इन आंकड़ों को एक Dand Aalekh द्वारा प्रदर्शित कीजिए। अपनी पसंद का पैमाना चुनिए। ए, किस वर्ष में अधिकतम संख्या में साइकिलें निर्मित की गईं? बी, किस वर्ष में न्यूनतम संख्या में साइकिलें निर्मित की गईं? पृष्ठ 220। चार, किसी शहर के व्यक्तियों की संख्या विभिन्न आयु समूहों के अनुसार नीचे सारणी में दी हुई है।
आयु समूह वर्षों में एक से चौदह है, पंद्रह से उनतीस, तीस से चवालीस, पैंतालीस से उनसठ, साठ से चौहत्तर, पिछहत्तर और उससे ऊपर। व्यक्तियों की संख्या दो लाख, एक लाख साठ हज़ार, एक लाख बीस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार, अस्सी हज़ार, चालीस हज़ार। इन आंकड़ों को एक Dand Aalekh द्वारा निरूपित कीजिए। एक इकाई लंबाई बराबर एक हज़ार लीजिए। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ए, किन दो आयु समूहों में जनसंख्या बराबर है? बी, साठ वर्ष और उससे अधिक आयु के सभी व्यक्ति वरिष्ठ नागरिक कहलाते हैं। इस शहर में कितने वरिष्ठ नागरिक हैं? हमने क्या चर्चा की? एक, हमने देखा कि आंकड़े कुछ सूचना देने के लिए एकत्रित की गई संख्याओं के संग्रह होते हैं। दो, दिए हुए आंकड़ों से कोई विशेष सूचना तुरंत प्राप्त करने के लिए उन्हें मिलान चिन्हों का प्रयोग करके सारणियों में प्रकट यानी प्रस्तुत किया जा सकता है। तीन, हमने सीखा कि किस प्रकार Chitralekh आंकड़ों को चित्रों, वस्तुओं या वस्तुओं के भागों के रूप में निरूपित करता है। हमने चित्रालेखों की व्याख्या करना भी सीखा और उनसे संबंधित प्रश्नों के उत्तर देना भी सीखा है। हमने कुछ वस्तुओं के संकेतों से निरूपित करके चित्रालेखों को खींचना भी सीखा है। उदाहरणार्थ, एक पुस्तक का संकेत बराबर सौ पुस्तकें लेकर। चार, हमने चर्चा की है कि आंकड़ों को एक Dand आरेख या एक Dand Aalekh द्वारा कैसे निरूपित किया जाता है। एक Dand Aalekh में समान दूरी पर समान चौड़ाई के Dand क्षैतिज या ऊर्ध्वाधर रूप से खींचे जाते हैं। प्रत्येक Dand की लंबाई वांछित सूचना दर्शाती है। पाँच, ऐसा करने के लिए हमने Aalekh के लिए एक पैमाना चुनने की प्रक्रिया की भी चर्चा की है। उदाहरणार्थ, एक इकाई बराबर सौ विद्यार्थी। हमने Dand आलेखों को पढ़ने का अभ्यास भी किया है। हमने इसकी व्याख्या करना भी सीखा है। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.